शपा कॉंग्रेस वाले सरकार में आए तो राम लला को फिर से टेंट में भेजेंगे और मंदिर पर बुल्डोजर चलवा देंगे क्या योगीजी से यही सिखना है क्या अरे जड़ा योगीजी से ट्उशन लो बुल्डोजर कहां चलाना कहां नहीं चलाना इंदों करने वाली उनकी सोच को बेनुकाब कर दो तो कहते हैंartio हिंद्डो मुसलमान कर ता है अरे मोधी तो बोलना पड़ता है तुम्हारे पापों का ये पुरा इतिहात देश को बतान के लिए राम नौमी के दिन कहते हैं यह राम मंदिर को बेकार बताते हैं बद्धी बद्धी बाते करते हैं और कॉंग्रेस तो राम मंदिर पर सुप्रीम कोड का फैसला पलटने की तैयारी कर रही है सपा कॉंग्रेस वाले जब मैं कहता हूं न कि कॉंग्रेस में ही रहने वाले एक नेता ने कहा है कि वे लोग यह कोड का निर्णय पलतना चाहते हैं कुछ लोगों नहीं यह रहसा तो कैसे हो सकता है ब्रह्म में मत रहिए देश जब आजहाजी का अंदोलन कर रहा था न और देश के टुकडे करने की बात आती थी तो देश का हर वेक्टी क्या नहीं यार देश के टुकडे सोड़े होते हैं हो गए एक नहीं हो गए इन्होंने कर दिया और नहीं कर दिया यह किसी भी हद तक जा सकते हैं जी इनका टैक रेकोर्ड है इनके लिए देश में कुछ नहीं है भाई उनके लिए तो उनका परिवार और पावर यही उनका खेल है सपा कॉंग्रेस वाले सरकार में आए तो राम लला को फिर से टेंट में भेजेंगे और मंदिर पर बुल्लोजर चलवा देंगे क्या योगी जी से यही सिखना है क्या अरे जेरा योगी जी से टूसन लो बुल्लोजर कहां चलाना कहां नहीं चलाना साथियों यह चुनावी सभा के लिए मैं कहने के लिए नहीं आया हूं मुझे चिंता है क्योंकि उनका ट्रेक रकॉर्ड ऐसा है यही इनकी साजिस है अब आजसे लोगों को अगर आप वोड़ दे सकते हैं क्या ऐसे लोगों को वोड़ दे सकते हैं क्या साथियों ऐसे लोगों तो वोड़ तो छोड़िये ऐसी सजा करनी चाहिए ऐसी सजा करनी चाहिए उनकी जमानत जब्त हो जाए साथियों सपा कॉंस के लिए अपने वोड़ बेंग से बड़ा कुछ नहीं है और जब मैं इनकी पोल खोलता हूँ तो ये बेचेन हो जाते हैं नेंध हराम हो जाती है लेकिन फिर क्या करते हैं जैसे बहुत बुखार चड़ जाए ना तो वो आज में कुछ भी बोलता है ये भी कुछ भी बोलना शुरू करते हैं ऐसी गालिया देते हैं आप मुझे पताईए बाबा साम आम बेड़ कर जब संभिधान बन रहा था तब धर्म के आधार पर आरक्षन के सबसे बड़े विरोधी थे धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा ये संभिधान सबाने नेने किया था और सोच विचार करके किया था अरे इतने ही नहीं इनके पर्नाना ने भी दर्म के आधार पारक्षन का विरोध किया था लेकिन दस साल पहले यहाँ यूपी में इन लोगों ने धर्म के आधार पर आरक्षन देने की कोशिश की थी और करना तका में तो कर दिया करना तका को उन्होंने अपनी लेबोरेटरी बनाया है इन्होंने करना तका मैं क्या किया जितने मुसल्मान थे उन सब मुसल्मानों को रातो रात OBC बना दिया थप्मा मार दिया कागज निकाल दिया अब जो OBC को आरक्षन मिला था उसमें से बहुत बड़ा हिस्सा ये लूट करके चले गए और लोग वहां हाथ गिस्ते रह गए क्या यहां आपका आरक्षन कोई लूट जाए आपको मंजूर है क्या क्या आरक्षन लूट ने देंगे क्या क्या OBC का हग छिनने देंगे क्या क्या S.C. का हग छिनने देंगे क्या S.C. का हग छिनने देंगे क्या अरे बाबा साब आमबेरकर ने जो दिया है उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता है और बिहार के इनके चारा गोटाले के जो चेंपियन है ने अदालत ने जिनको सजा फरमाई है अभी जेल से तबियत के बहाने बाहर गुम रहे हैं वो तो यहां तक कह रहे हैं कि पूरा का पूरा रक्षा अब मुसल्मान को मिलना चाहिए अब मुझे बताईए इसका मलब दलीत आदिवासी पिछडे ओबीसी इनके पाद कुछ बच्चे गई नहीं भाई मैं आपकी रक्षा करने के लिए आपके अधिकारों के रक्षा करने के लिए चार सो पार मांगता हुआ आपसे कॉंग्रेस के सरजादे कहते हैं यह नया लिया है वह कहते हैं कि आपकी कमाई का एक्सरे करेंगे मतलब आपका लोकर में क्या है आपकी जमीन कितनी है गेहने कितने हैं सोना कितना चांदी कितनी है आपके मंगल सुत्र कहा है वो लूट चलाना चाहते हैं वो क्या कहते हैं कि आपके पास जो है आपसे ले करके जिसके पास नहीं है उसको दे दिया जाएगा मतलब जो वोट जिहाद करेगा उनको दिया जाएगा भाईयो बहनों ये इनका ट्रैक रिकॉर्ड है सपा कॉंग्रेस तुष्टी करन के आगे गुट ने टेक चुकी है और मोधी जब इनकी सच्चाई देश को बता रहा है तो वो क्या कहें करते है और यह लंबे समय ते उनकी इकॉसिटिंव है उनके बे इमाने वकर आप बे नकाव कर दो és उनकी गोर् सांप्व्ताइचृ को बेनकाव कर दो उनकी वोट मेंकी राजनीती को बेनकाव कर दो दिन दिन रात हिंदु मुसल्मान करने वाली उनकी सोच को बेनुकाब कर दो तो कहते हैं मोधी हिंदु मुसल्मान करता है अरे मोधी तो बोलना पड़ता है तुम्हारे पापों का ये पुरा इतिहाद देश को बताने के लिए